नमस्ते बच्चों, BK PRAVIN DESALE channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पर पाँचवीं कक्षा से दसवीं कक्षा तक मैथमेटिक्स सहित और सब्जेक्ट के वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो बच्चों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। बच्चों, आज हम कक्षा छठी विषय हिंदी पाठ क्रमांक सात कागज की थैली इस पाठ के स्वाध्याय का अध्ययन करेंगे। प्रश्न एक, कागज का मुख्य उपयोग बताइए। उत्तर, कागज से पुस्तक पुस्तिकाएं, समाचार पत्र, सजावट की वस्तुएं आदि महत्वपूर्ण चीजें बनाई जाती है। प्रश्न दो, रोजमर्रा की जिंदगी में काम आने वाली कागज से बनी चीजों के नाम लिखिए। उत्तर, एक कैलेंडर, दो कागज की थैली, तीन कागज के डिब्बे यानी बॉक्स। प्रश्न तीन, कागज से बनने वाली तीन खेलने वाली चीज़ों के नाम लिखिए। उत्तर, एक पतंग, दो नाव, तीन पंखा। प्रश्न चार, कागज की थैली का उपयोग व महत्व बताइए। उत्तर, कागज की थैली में हम अपनी खरीदी गई वस्तुओं जैसे सब्जी, फल, फूल, कपड़े इत्यादि रख सकते हैं। इसके अलावा कागज पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाता, जबकि कागज के बदले इस्तेमाल होने वाली थैलियाँ पर्यावरण के लिए हानिकारक है। अतः हम कागज का इस्तेमाल कर पर्यावरण संवर्धन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। प्रश्न पाँच, सबसे पहले कागज की खोज किस देश में हुई थी? उत्तर, सबसे पहले कागज की खोज चीन में हुई। इसके पश्चात कागज बनाने की कला कोरिया, जापान, अरब से होते हुए मिस्र पहुंची। तो बच्चों, आज हमने कागज की थैली इस पाठ के स्वाध्याय का अध्ययन किया। Thank you.